मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, नेक्स्ट वीडियो में फिर से स्वागत है आपका। आज हमारे सामने है किया की कैरेंस। ये जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं ये इसका एक्स लाइन वेरिएंट है, Kia Carens का एक्स लाइन वेरिएंट। और इसमें आपको 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन इसमें देखने के लिए मिल जाता है। इसमें दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं, पेट्रोल और डीजल। ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है जो आप देख रहे हैं। इसके एक्स शोरूम की प्राइसिंग की बात करूँ मैं तो आपसे 18.95 लाख रुपीज़ इसके एक्स शोरूम की प्राइसिंग है। वहीं इंजन इसमें आपको 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज देखने के लिए 4 सिलेंडर वाला देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आपको 158 bhp की पावर, 258 Nm का टॉर्क आपको निकाल के देता है। तो ये पूरा का पूरा एक लुक है Kia Carens के बारे में, सारी डिटेल रिव्यू के बारे में जो भी बातें होंगी सारी हम कवर करेंगे इस वीडियो में। और अगर आप चैनल पर मेरे नए हैं सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को नया देख रहे हैं सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। आपको 7 स्पीड ट्रांसमिशन मिल जाएगा गियर बॉक्स इसमें, और ये आपको ऑटोमेटिक में ही मिलेगी। ये वाला जो वेरिएंट है पेट्रोल में ऑटोमेटिक में ही मिल पाएगा आपको। पैडल शिफ्टर मिलेंगे इसके अंदर। कार का लुक बड़ा ज़्यादा धांसू होने वाला है और लेंथ के डायमेंशंस के मामले में ये बहुत ज़्यादा बड़ी दिखने वाली गाड़ी है। तो ये बहुत सारे फीचर्स इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। अब मेनली इसके लुक्स के बारे में भी बात करेंगे, एक्सटीरियर के। 195 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिल जाता है, 195 mm का, जो कि हमारे रोड्स के अकॉर्डिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। वहीं व्हील बेस इसमें टू सेवन हंड्रेड एट्टी फाइव mm का देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि अंदर काफ़ी ज़्यादा स्पेस बना देता है। तो अब मेनली हम बात करने वाले हैं इसके एक्सटीरियर लुक के बारे में। फ्रंट लुक में भाई साहब अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पे एक एलईडी डीआरएल का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, जो कि बहुत बढ़िया। इसका सेटअप भी बहुत ज़्यादा बढ़िया, स्टाइलिंग बहुत अच्छी है। नीचे आपको रिफ्लेक्टर बेस तीन तीन हेडलैम्प देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। और यहीं देखेंगे ना आप, यहाँ पे एक इस तरीके के पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। इसमें चार चार पार्किंग सेंसर देखने के लिए मिल जाते हैं। पार्किंग सेंसर के साथ यहीं देखेंगे पियानो ब्लैक ग्लॉस फिनिश में ये हमारा इस तरीके का कुछ टेक्सचर का पेंट और किया का लोगो यहाँ सिल्वर कलर में देखने के लिए मिल जाता है। वैसे बढ़िया लग रहा है, क्रोम का भी काम है बीच में आप देखेंगे तो यहाँ मिल जाता है। और नीचे की तरफ देखेंगे यहाँ पे फॉग लाइट का भी ऑप्शन है, फॉग लैंप आपको मिल जाते हैं जो कि वर्किंग में मिलेंगे। और यहाँ पे कुछ इस तरीके पियानो ब्लैक ग्ले ग्लॉसी के साथ यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का टायर डिज़ाइन में ये ग्रिल भी देखने के लिए मिल जाती है। अदरवाइज़ बात करें इसके बोनट की तो बोनट आप यहाँ से देख सकते हैं बड़े अच्छे से, बड़े काफ़ी ज़्यादा फैला फैला और बड़ा सा फील होता है, जो कि बहुत ज़्यादा चौड़ा एंड वाइड वाइड लग रहा है। यहाँ पे जो इसके वाइपर्स हैं वो पुराने वैसे ही मिलेंगे, सिंपल एकदम, कोई भी रेन सेंसरिंग वाला काम इसमें नहीं मिलेगा। बात करें साइड प्रोफाइल, साइड प्रोफाइल की बात करेंगे, साइड में आपको आर सिक्सटीन के टायर्स देखने के लिए मिल जाते हैं, सिक्सटीन इंचेस के, और इसमें कुछ इस तरीके का अलॉय भी मिलते हैं। आप देख सकते हैं इनका डिज़ाइन, क्रोम का काम यहाँ पे कुछ स्लाइड्स इसके इस तरीके के, डिस्क ब्रेक भी आपको आगे ही देखने के लिए मिल जाते हैं। ये चीज़ बढ़िया है और ब्लैक कलर की क्लाइडिंग के साथ एंड टू एंड है, कंटिन्यू रहेगी। ओ आर बी एम पे इसके इंडिकेटर की प्लेसमेंट है, यहाँ पे फेंडर पे नहीं मिलेगी। यहाँ पे देख सकते हैं ग्लॉसी ब्लैक कलर के साथ बढ़िया मस्त लग रहा है। और यहाँ पे कुछ रिक्वेस्ट सेंसर का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। ये चीज़ बढ़िया है, पूरी मैट ब्लैक कलर में। और ऊपर देखेंगे आप रूफ रेल का भी ऑप्शन इसमें आपको देखने के लिए मिलता है सनरूफ के साथ, जो कि ग्लॉसी ब्लैक में ही रहने वाला है। तो बॉडी की जो क्लाइटिंग है वो भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ पे कुछ क्रोम का यूज़ देखने के लिए मिल जाता है, बढ़िया लग रहा है। और पीछे से कुछ अगर मैं लुक की बात करूँ, यहाँ पे एक स्पॉइलर, शार्क एंड एंटीना, ये चीज़ें मिलती हैं। पीछे का पूरा का पूरा जो हमारा रेयर सेटअप आने वाला है वो हमारा को इस तरीके का देखने के लिए मिल जाता है कि भाई साहब गाड़ी बड़ी लाजवाब लगने वाली, मैट ब्लैक कलर में रेड कलर का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा ताकतवर बढ़िया लगता है, एकदम यूनिक वाला। यहाँ पे टेल लाइट की प्लेसिंग देखिए, पूरा यहाँ पे एलईडी का दे रखा है, डीआरएल एलईडीज़ में दे रखी हैं, पूरा का पूरा यार एलईडी का सेटअप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। और नीचे आपका जो अपना इंडिकेटर का बेस है वो पूरा हेलोजन का सेटअप मिलेगा और यहाँ पे एक्स लाइन की बैजिंग देखने के लिए मिल जाएगी। चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़िया। नीचे एक रिफ्लेक्टर है जो कि नॉन वर्किंग है। यहाँ पे एक skid plate glossy black colour के साथ चार चार सेंसर मिल जाता है, पार्किंग सेंसर कनेक्टेड एक लाइट मिलती है जो कि यूजेबल नहीं है। यहाँ पे वाइपर मिल जाता है, डिफोगर है, हाई माउंटेड स्टॉप लैंप है, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। ये चीज़ लाजवाब है। और यार इसमें इतने सारे फीचर मिल रहे हैं तो गाड़ी एक अलग ही लुक बन जाता है। मैट कलर के साथ रेड कलर का कॉम्बिनेशन या कैरेंस की बैजिंग, तो कैरेंस की बैजिंग जो है यहाँ पे बढ़िया। और यहाँ पे नीचे से पूरा का पूरा यहाँ देखेंगे ना एक लुक यहाँ पे बिल्कुल ही इस तरीके का टेक्सचर डिजाइन डिजाइन कुछ दिया हुआ है पार्किंग सेंसर्स के साथ ही। ये चीज़ बहुत ज़्यादा अलग बनाता है। मैग्नेट यहाँ पे बटन मिलेगा आपको बूट ओपन करने के लिए। जैसे हम बूट ओपन करते हैं तो इस तरीके का हमें बड़ा सा एक बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाता है। वैसे ज़्यादा बड़ा नहीं है, 216 लीटर का मिलता है। यहाँ पे कुछ हुक्स मिल जाते हैं, वूफर की प्लेसमेंट, यहाँ पे कुछ स्टोरेज मिलेगा जहाँ पे आप कुछ सामान रख सकते हैं छोटा मोटा। स्पेयर व्हील की प्लेसिंग नीचे है जो कि आर फिफ्टीन है, पंद्रह इंच का टायर इसमें आपको मिलेगा। एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं आपको, जो इसकी सीट्स हैं वो पूरी आप फ्लैट का ऑप्शन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ से आप पुश करके इसको ऐसे करके फ्लैट कर सकते हैं पूरी सीट्स को, यानी कि अगर आप सीट्स को अपना फ्लैट कर देंगे थोड़ा सा आपका बूट स्पेस बढ़ जाएगा और ज़्यादा स्पेस आ जाएगा, दिख जाएगा। और इस तरीके कुछ लुक्स निकल के इसके आते हैं फ्लैट करने के बाद। 216 लीटर का मिलता है। अब चलते हैं थोड़ा अंदर की बात करें। अंदर की जो बात है भाई साहब, अंदर का पूरा माहौल स्टार्टिंग से ही शुरू करेंगे, शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ से देखेंगे आप इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, हम यहाँ से इंजन ऑन कर देते हैं। ये हमारा इस तरीके का कुछ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जो ऑन होता है। यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल एक बड़ी सी स्क्रीन देखने के लिए मिल जाएगी जो कि फुल्ली डिजिटल रहेगी और बहुत ज़्यादा अच्छी भी लग रही है, वैसे यूनिक भी लग रही है। और इसी में आपको स्पीडोमीटर, आपका आरपीएम मीटर देखने के लिए मिल जाएगा और बहुत सारी वार्निंग्स भी और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी आपको इसी में देखने के लिए मिल जाती हैं। जैसे कि इसमें फ्यूल गेज हो गया, यहाँ पे बैटरी हो गया, यहाँ पे हैंड ब्रेक का भी यहाँ पे इंडिकेशन दे रहा है और यहाँ पे ट्रिप ए ट्रिप बी आप इसमें यहीं से ही सारे फीचर कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। बैटरी का भी फीचर इसमें, सारी चीज़ें आपको बढ़िया करके यहीं से देखने के लिए मिल जाएंगे। और ये बात करते हैं स्टीयरिंग की, यहाँ पे लेदर हेड मिल जाता है पूरा का पूरा, कारेंस की बैजिंग यहाँ मिल जाएगी। यहाँ पे इंफोटेनमेंट के सारे सिस्टम वॉल्यूम अप डाउन के मिल जाएंगे यहाँ पे से। और इस तरफ आपको क्रूज कंट्रोल के सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। तो इसमें इतने सारे भाई साहब फीचर बढ़िया है। और ये जो वेरिएंट है ना, ये फुल पैसा वसूल वाली गाड़ी होने वाली है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे ये हो गया ट्रैक्शन कंट्रोल का, यहाँ पे होगा लाइट लेवलर और यहाँ पे एक हिल असिस्ट का बटन आपको देखने के लिए मिल जाता है। एसी वेंट कुछ इस तरीके के आपको एम्बिएंट लाइट भी मिल जाती है। ऊपर इसके एसी वेंट यहाँ पे इस तरीके के यहाँ से मिल जाते हैं और यहीं से आप इनको कंट्रोल भी कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ थोड़ा बहुत स्पेस मिल जाता है, कुछ कॉइन्स वगैरह रख सकते हैं आप यहाँ पे। तो ये कुछ छिपे हुए स्पेस मिल जाते हैं। बाकी आपका डैशबोर्ड का लेआउट पूरा इस तरीके का है। हार्ड प्लास्टिक का मटेरियल यूज़ है, ये बढ़िया है। वैसे ब्लैक ही आता है पूरा, यहाँ पे रैपिंग की हुई है वाइट से, ये थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे ten point twenty five inches की डिस्प्ले मिलती है इंफोटेनमेंट सिस्टम में, जो कि वायरलेस है पूरी, ठीक है। ऑटो एप्पल कार प्ले इसमें सपोर्टिव है और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। और भाई साहब इसमें मतलब एक चीज़ और दिखाऊंगा मैं इसमें आपको, जो इसका 360 कैमरे का व्यू है ना, वो अगर फ्रंट में मिल जाता हमें तो बहुत ज़्यादा बढ़िया हो जाता। यहाँ पे बहुत सारे इसमें आपको फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि ऑटो नेविगेशन का है, ठीक है, और भी इससे कनेक्टेड जितने भी फीचर हैं वो भी सारे आपको डिस्प्ले में ही देखने के लिए मिल जाएंगे। नीचे की तरफ आप यहाँ देखिए, यहाँ से ऑन करते हैं, ये हो गया हमारा भाई साहब रिवर्स पार्किंग सेंसर का। जो इसकी क्लैरिटी है वो आप खुद ही देख सकते हैं, इस तरीके की थोड़ा सा मिलती है, एक ही कैमरा इसमें दे दिया गया है। बाकी जो एसी है, एसी वेंट मैंने आपको बताया यहाँ पे इस तरीके के मिल जाते हैं। और यहाँ पे ये देखिए जो इसके क्लाइमेट कंट्रोल है ना, वो बड़ा मतलब यूनिक सा और बड़ा बढ़िया सा देखने के लिए मिल जाता है सारे फीचर। और इसमें भाई साहब जो इसके बटन्स दिए गए हैं बड़े बढ़िया से लगते हैं देखने में, प्रीमियम सा फील कराते हैं। यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे एक एम आई डी मिलती है बीच में, इससे आप कंट्रोल कर सकते हैं सारी चीज़ें। यहाँ पे इस तरीके के बटन भी दिए गए हैं। यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे यूएसबी 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, ऑक्स की कनेक्टिविटी फास्ट चार्जिंग वाली दी गई है। तो यहाँ पे ये चीज़ बढ़िया। और यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का एक पैड भी दिया हुआ है गाड़ी, जैसे कि यहाँ पे 12 वोल्ट चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे है, फास्ट चार्जिंग है सब। यहाँ पे यूएसबी और यहाँ पे आप ऑक्स की कनेक्टिविटी यहाँ पे सब फास्ट चार्जिंग में ही मिलेंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे फीचर 360 कैमरे का है हमारा बैक का। और यहाँ पे पार्क है, पार्क का स्विच है ये, ठीक है। और यहाँ पे आपको ऊपर ये वाला जो स्विच है आपका सीट्स वेंटिलेटेड का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब इसमें आपको जो सीट्स हैं वो भी वेंटिलेटेड वाली मिल रही हैं। इसे आप क्लिक करेंगे, प्रेस करेंगे, जो सीट्स के ऊपर वेंट्स आपके वो एक्टिव हो जाते हैं। बाकी ये ऑटोमेटिक हमारा ट्रांसमिशन गियर लीवर मिल जाता है। और यहाँ पे आपको हिल असिस्ट ट्रैक्शन कंट्रोल के बटन मिल जाएंगे और आपका ड्राइविंग मोड्स भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं उनके बटन्स ही। यार इतने सारे फीचर भाई साहब। और यहाँ पे इस तरीके का कुछ मिल जाता है हमारा ऑटोमेटिक का लीवर। और यहाँ पे टू कप होल्डर्स का स्पेस यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे जो हमारा आर्म रेस्ट है वो यहाँ पे इसको इस तरीके से ट्रे बना के आप यहाँ पे कोइंस वगैरह या चाबी वगैरह भी रख सकते हैं। और एक चीज़ और बता देता हूँ, ये जो यहाँ पे स्पेस मिलता है ये डीप वाला नहीं मिलता है, ठीक है। और ये सॉफ्ट टच है, हार्ड मटेरियल का यूज़ यहाँ पे नहीं है बिल्कुल भी। बाकी यहाँ इस तरीके कुछ कैबिन का लेआउट देखने के लिए भाई सब मिल जाता है पूरा आपको।
बढ़िया सा एकदम स्पेसी एरी एरी सा फील होता है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कार्ड होल्डर्स मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे डे एंड नाइट ऑटोमेटिक वाला मिलता है भाई साहब। यहाँ पे I R B M आपका इसका यूज़ बढ़िया है। यहाँ पे एक एल ई डी का ऑप्शन मिल जाता है, माइक की प्लेसमेंट इसकी डैशबोर्ड पे दी गई है। और यहाँ पे सन ग्लास होल्डर यहाँ मिल जाएगा देखने के लिए। और यहीं से आप इसको सनरूफ को भी ऑन कर देते हैं। एक चीज़ और बताता हूँ, गाड़ी में आपको वॉइस कमांड का भी ऑप्शन मिलता है। वॉइस कमांड करके आप सनरूफ ऑन ऑफ भी कर सकते हैं और उसके मज़े ले सकते हैं। ये फीचर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। इस तरफ वैनिटी मिरर मिल जाता है आपको और यहाँ पे कुछ हैंडल्स, ग्रैब हैंडल्स मिल जाएंगे। और इसके अलावा तो यहाँ पे और कुछ भी नहीं है। और यहाँ पे बीच में एक एलईडी का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सनरूफ बंद कर देते हैं पहले। सनरूफ ऐसे ही बंद कर सकते हैं आप हाथ से और बटन से भी कर सकते हैं। तो अंदर का पूरा है इस तरीके के जो सीट्स हैं वो लेदर हेड मिलेंगे आपको, कोई फैब्रिक का यूज़ नहीं है। और एक चीज़ और बता देता हूँ भाई साहब, अंडर थाई सपोर्ट भी इन सीट्स में आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिलने वाली है। मैं अभी भी कह रहा हूँ फुल पैसा वसूल वाली कार है ये, फुल पैसा वसूल। यानी fast charging, dial dial pad यहाँ पे मिल जाते हैं, यहाँ पे चार्जिंग के लिए पैड मिल जाता है। सीट्स इसकी हाइट एडजस्टमेंट कर सकते हैं, वेंटिलेटेड सीट्स है। डोर पे आपके सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं देखने के लिए। पीछे की बात करते हैं तो भाई साहब जो अंदर का पूरा का पूरा हमारा लेआउट होने वाला है इस तरीके का है कुछ। यहीं दरवाजे को देखेंगे आप, यहाँ पे थोड़ा सा हार्ड मटेरियल यहाँ देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ कर्टन्स का यूज़ जो कि किया कि हर कार में आपको आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ पावर विंडो के कंट्रोल, यहाँ पे थोड़ा सा बोतल होल्डर स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे वूफर की प्लेसमेंट, स्पीकर इसमें आपको आठ मिलते हैं, ठीक है। और इसमें कोई अम्ब्रेला होल्डर नहीं मिलता है। और यहाँ पे कुछ इस तरीके का ये ये बढ़िया वाला सिल्वर फिनिश। यहाँ पे इसकी वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन सिर्फ आपको आगे ही मिलेगा, लेदरेट सीट्स आपको सारी मिलती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो सीट्स हैं वो आपको वेंटिलेटेड नहीं मिलेंगी। बैठ के देखते हैं, अंडर थाई सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया ही मिल जाता है, किया की गाड़ी है। और यहाँ पे कुछ सेपरेटेड दिया हुआ है, ये चीज़ देखो कितनी बढ़िया, यहाँ पे कुछ यूनिक है। मतलब इतने प्राइस में यार स्कॉर्पियो वगैरह जैसी गाड़ी में भी ये चीज़ नहीं मिलती है। यहाँ से पूरा का पूरा मज़ा आप यहाँ से अपना वाईफाई कनेक्ट करके ले सकते हैं, यूट्यूब चला सकते हैं, सॉन्ग्स चला सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं। हमारे भी वीडियो देख लेना यार अगर आप देखो तो। यहाँ पे कुछ एसी के कंट्रोल्स पीछे इस तरीके के मिल जाते हैं। यहाँ पे टाइप सी, यहाँ पे यूएसबी फास्ट चार्जिंग की कनेक्टिविटी कुछ मिल जाती है स्पेस के साथ। उसके एसी कंट्रोल्स बड़े लाजवाब। और ये देखो एसी वेंट, ये ऊपर आपको एसी वेंट मिलते हैं इस तरीके के, छत में ही डायरेक्ट दिए हुए हैं। कितने यूनिक से फीचर है, मतलब आजकल की बहुत सी ऐसी गाड़ियाँ हैं जिनमें इस तरीके के फीचर नहीं मिलते हैं। ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं। यहाँ पे एक एलईडी का ऑप्शन पीछे, यहाँ पे मतलब भाई पीछे का केबिन है, दो दो एसी वेंट मिल जाते हैं, ग्रैब हैंडल्स टू के जी का यहाँ पे हुक मिल जाएगा। तो ये कितनी सारी चीज़ें मिल जाती हैं। कर्टन्स यहाँ पे भी मिल जाएंगे आपको देखने के लिए। अच्छा, एक कैबिन है इसके पीछे हो रहा है वो भी दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे भी आपको चार्जिंग सॉकेट्स मिल जाते हैं, एट वूफर्स की प्लेसिंग मिल जाती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पीछे का स्पेस है ये, यानी कि जब मैं बैठा हूँ उससे पीछे का यहाँ पे चार्जिंग कनेक्टिविटी मिल जाएगी, पावर विंडो के स्विचेस मिल जाएंगे। बट यहाँ पे नी रूम आपका लेग रूम काफ़ी कम मिलेगा। I think ये बच्चों के लिए ही ठीक है। यहाँ पे एक ऊपर एलईडी और मिल जाएगा, पीछे दो एसी वेंट और मिल जाएंगे, यानी कि पीछे के कैबिन के लिए और दो इस यहाँ पे एसी वेंट मिल जाता है जो कि डायरेक्ट छत में ही लगे हुए हैं।
तो ये है। और आ-, आगे मतलब पीछे ना हेडरेस्ट दोनों आपको एडजस्टेबल मिलते हैं, और पीछे ना बच्चों के लिए ये मेरे अकॉर्डिंग तो इस पर कोई बड़ा आदमी या कोई एडल्ट वगैरह तो नहीं बैठ पाएगा, बच्चे आराम से एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अंडर थाई सपोर्ट भी बड़ा कम ही देखने के लिए आपको पीछे। अंडर ट्वेंटी लैक्स यानी कि बीस लाख रुपए के अंदर ही अंदर ही आपको ऐसी इस तरीके की कार देखने के लिए मिल जाती हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये गाड़ी कैसी लगी। Kia Carens का ये बेस मॉडल नहीं है, मैं आपको बता दूं इसका Top Model है। टॉप वेरिएंट की आपने वीडियो देखी है, इतने सारे फीचर्स लोडेड है ताकि ये क्योंकि Top Model है। अच्छा, अगर आप या आपका कोई भी दोस्त अगर Kia Carens लेने के बारे में सोच रहा है तो प्लीज़ उनको आप ये वाली वीडियो मेरी ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्या पता उनकी कुछ हेल्प हो पाए, Top Model में क्या क्या फीचर्स मिलते हैं और बेस में क्या फीचर्स मिलने वाले हैं उन्हें। तो आप मुझे बताना भाई साहब आपको कैसी लगी है हमारी वीडियो। अगर अच्छी लगी तो भाई साहब लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वाली वीडियोस आपके लिए आगे भी लाता रहूँगा और लाता रहता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल से कनेक्टेड रहिए सब। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो भाई साहब लाइक शेयर सब्सक्राइब के बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा, ठीक है। अब मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो।